आप सभी का अपने YouTube channel SK study point Siliguri में स्वागत है। आप देख रहे हैं MODEL ACTIVITY TASK CLASS 10 LIFE SCIENCE PART 6 को। SEPTEMBER 2021 के MODEL ACTIVITY TASK को 3rd Series भी कहा जाता है और इसे MODEL ACTIVITY TASK CLASS 10 LIFE SCIENCE PART 6 के नाम से भी जाना जा रहा है। आप अभी अपने स्क्रीन पर इंग्लिश वर्जन और बांग्ला वर्जन के क्वेश्चन पेपर को देख पा रहे हैं। इन्हीं क्वेश्चनों को हिंदी में रूपांतरित करके आपके पास सॉल्यूशन SK Study Point Siliguri लेकर आए हैं। अगर अभी तक आप SK Study Point Siliguri को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। कमेंट जरूर कीजिएगा कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए बिन समय गंवाए शुरू करते हैं MODEL ACTIVITY TASK CLASS 10 LIFE SCIENCE SEPTEMBER 2021 को। पहला क्वेश्चन देखिए, जिसमें एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन दिया गया है। आपके पास ऑप्शंस हैं और सही उत्तर को चुन करके बताना है। पहला क्वेश्चन देखिए, नीचे दिए गए युग्म का चयन करें जो सही नहीं है। इसमें जितने भी ऑप्शन है सब सही हैं, किंतु एक ऑप्शन गलत है। ईस्ट बडिंग के द्वारा, moss spore formation, plasmodium regeneration, amoeba binary fission. तो इसमें जो जोड़ा जो है सही नहीं है वह है प्लाज्मोडियम। और आप देख लीजिए यहाँ पे, यहाँ पर जो सही जोड़ा नहीं है वह है प्लाज्मोडियम रीजनरेशन वाला, ठीक है। तो यहाँ पर बाकी जो भी ऑप्शन है सारे सही हैं, केवल यही गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने के पहले आपको बता दिए चलता हूँ कि MODEL ACTIVITY TASK में इस बार SEPTEMBER 2021 का जो क्वेश्चन पेपर है उसमें मार्क्स दिया गया है। आप जो भी क्वेश्चन लिख रहे हैं उनके सॉल्यूशंस पर आपको मार्क्स दिया जाएगा, इसीलिए आप स्टैंडर्ड आंसर लिखिए, सही आंसर्स लिखिए ताकि आपको full marks MODEL ACTIVITY TASK में मिल जाए। इसके पहले केवल ग्रेड दिया जाता था जिसके कारण आपको कोई दिक्कत नहीं थी, किंतु अब मार्क्स दिया जाएगा, इसलिए सही से आप अपना MODEL ACTIVITY TASK को कंप्लीट कीजिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें दिया गया नीचे दिए गए जीनोटाइप की पहचान करें जो गिनी पिग के काले और स्मूथ चिकने फेनोटाइप के लिए जिम्मेदार हैं। तो सही ऑप्शन है बी नंबर, देखिए B B R R B B R R, तो capital B capital B small R small R, capital B small B स्मॉल आर स्मॉल आर, ठीक है, ये वाला ऑप्शन 1.3 को आप देख रहे हैं। 1.3 जो क्वेश्चन है वह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहले हम लोग इसके सॉल्यूशन को समझ लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। एक सामान्य पिता और एक कलर ब्लाइंडनेस वाहक माता से उत्पन्न पुत्री में इस रोग से ग्रसित होने की संभावना प्रोबेबिलिटी होगी। तो सही उत्तर इसका है जीरो परसेंट। यहाँ पर आपको क्या समझना है, यहाँ पे आप क्लियरली समझ लीजिए कि कलर ब्लाइंडनेस होता क्या है। कलर ब्लाइंडनेस एक क्रोमोसोम से संबंधित रोग है। इस रोग में ग्रसित व्यक्ति लाल एवं हरे रंग की पहचान नहीं कर सकता है। इस रोग से पीड़ित व्यक्तियों की आंख के रेटिना में कोन सेल्स की संख्या कम हो जाती है। कोन सेल्स में वर्णक नहीं होने के कारण उन्हें रंग भेद की जानकारी नहीं हो पाती। यह रोग कलर ब्लाइंडनेस कहलाता है और यह अनुवांशिक रोग है। ठीक है, इस इसको क्लियरली दिमाग बैठा लीजिए, हेरिडिटरी डिजीज है। कलर ब्लाइंडनेस सामान्य दृष्टि के प्रति अप्रभावी होता है। पिता अपने एक्स क्रोमोसोम को अपनी पुत्री में संचारित करते हैं, परंतु पुत्र में संचारित नहीं करता है। समझ गए? इसीलिए जब पुत्री का जन्म होगा तो उसमें कलर ब्लाइंडनेस होने की चांसेस नहीं होती है, जबकि माता एक्स क्रोमोसोम को पुत्र या पुत्री दोनों में संचारित करता है। इसके फलस्वरूप माता से उत्पन्न संतानें कलर ब्लाइंडनेस वाली होती हैं, जबकि माता, जबकि पिता कलर ब्लाइंडनेस हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता है। यदि पिता सामान्य दृष्टि वाला हो तो सभी लड़कियां, लड़कियों को सामान्य दृष्टि होगी, चाहे माता को कलर ब्लाइंडनेस क्यों ना हो। सामान्य दृष्टि वाली स्त्री का विवाह कलर ब्लाइंडनेस वाहक पुरुष के साथ होता है तो प्रथम पीढ़ी में सभी पुत्र सामान्य दृष्टि वाले तथा समस्त पुत्रियां कलर ब्लाइंडनेस वाली होती हैं। ठीक है, यह बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ मैंने बताया और आपको समझ लेना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि एग्जाम्स में भी इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, आपको समझ के रखना होगा। आप अपनी स्क्रीन पर कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी देख पा रहे होंगे जिसमें आपको समझ लेना है कि कुछ इसी तरह की संभावनाएं वाले जो क्वेश्चन है उसको जान लेना है कि एक युगल जो दोनों थैलेसेमी, थैलेसेमिया के वाहक हों, उनसे जन्म लेने वाला एक नवजात में थैलेसेमिया की संभावना क्या हो सकती है, तो 25% होगा। ठीक है, याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये एग्जाम में आता है, बोर्ड का सैंपल पेपर में दिया हुआ था, तो मैं आप लोगों की सुविधा के लिए इस क्वेश्चन को लेके आया हूँ ताकि आप सही से इस चीज़ को जान जाएं या समझ जाएं।
अगर अभी तक आप SK Study Point Siliguri को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक और शेयर करना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं। अलैंगिक प्रजनन के लिए दो प्रजनन जीवों की आवश्यकता होती है, 2.1 में है, तो यह क्या है? फॉल्स है, असत्य है, तो यहाँ पर आप असत्य लिख लीजिएगा। 2.2 को देखिए, सपुष्पक पौधों में निषेचन के बाद अंडा फल बन जाता है, ठीक है, तो यह भी असत्य है, इसको भी आप असत्य लिख लीजिएगा। 2.3 में देखिए, एक जीव की दृश्य लक्षण ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक्स को फेनोटाइप का कहलाता है, ठीक है, या कहते हैं, तो यह, यह क्या है? सत्य है। तो क्वेश्चन नंबर टू स्क्रीन पर थंबनेल देख पा रहे होंगे, इन थंबनेल्स की मदद से आप SK Study Point Siliguri के SEPTEMBER 2021 के सारे वीडियोस को देख सकते हैं। देख लीजिए किस तरह के थंबनेल्स हैं, आप चाहें तो प्लेलिस्ट की मदद से भी देख सकते हैं, या आप एंड स्क्रीन में जाकर वीडियो को अंत तक जब देखिएगा उसके बाद में जो चार वीडियोस के लिंक दिखेंगे तो उन्हीं में आपको जो लिंक मिलेगा थंबनेल का उस पर क्लिक करके भी आप देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री को। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री दो नंबर करके दिया गया है, दो क्वेश्चन दिया गया है, बोला गया है भले ही दो या तीन वाक्य में लिखना है, किंतु दो तीन वाक्य में आंसर तो तैयार नहीं होगा स्टैंडर्ड, आप याद करके इस तरह से ही लिखिएगा। इस क्वेश्चन में दिया गया है सेक्सुअल तथा असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बीच अंतर निर्धारित करना है, मतलब अलैंगिक और लैंगिक, असेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बीच में अंतर स्थापित करना है। दो पॉइंट को कंसिडर करना है, गैमेट का प्रोडक्शन के ऊपर में, गैमेट के उत्पादन के ऊपर में, और दूसरा पॉइंट है मियोसिस या माइटोसिस पर निर्भर करता है या नहीं, इसको दिखाते हुए आपको अंतर स्पष्ट करना है। देखिए अलैंगिक तथा लैंगिक प्रजनन के बीच में अंतर, गैमेट उत्पादन को आधार करके हम लोग इस अंतर को बताएंगे। अलैंगिक प्रजनन में गैमेट का निर्माण नहीं होता है, जबकि लैंगिक प्रजनन में दो प्रकार के गैमेट का निर्माण होता है, पुरुष तथा स्त्री गैमेट। दूसरा पॉइंट देखिएगा, मियोसिस या माइटोसिस। इसमें देखिए अलैंगिक प्रजनन माइटोसिस के द्वारा संपन्न होता है, जबकि लैंगिक प्रजनन मियोसिस के द्वारा उत्पन्न पुरुष गैमेट तथा स्त्री गैमेट के स्थायी मिलन के माध्यम से होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 3.2 को देखते हैं। 3.2 जो दिया गया है, लाइन डायग्राम की सहायता से आपको बताना है कि सूक्ष्म प्रवर्धन विधि माइक्रो प्रोपागेशन प्रोसेस द्वारा पादपों का निर्माण कैसे होता है, पौधों का निर्माण कैसे होता है, माइक्रो प्रोपागेशन। तो माइक्रो मतलब तो आप जानते हैं अत्यंत छोटा या फिर सूक्ष्म। तो किस तरह से हम लोग माइक्रो प्रोपागेशन विधि के द्वारा पादपों का निर्माण करते हैं, लाइन डायग्राम के द्वारा बताना है, मतलब स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाना है एक प्रोसेसिंग के द्वारा कि किस तरह से आप पौधों का निर्माण करते हैं। देखिए, सबसे पहले पौधों के उपयुक्त भाग का चयन किया जाता है। जैसे हम लोग मान लेते पत्ती ले लिए, उसके बाद में किसी कोशिका अथवा उत्तक का सूक्ष्म टुकड़ा को ले लेना होता है। उसके बाद में वांछित भाग का संवर्धन माध्यम पर वृद्धि कराया जाता है। उसके बाद कैलस प्राप्त किया जाता है, विभक्तीकरण कराकर छोटे-छोटे पादप प्राप्त किया जाता है जिसको एम्ब्रियॉइड गठन बोलते हैं। उसके बाद में पौधा साल में रोपित कर पौधा प्राप्त किया जाता है जिसको हम लोग प्लांटलेट का गठन भी कहते हैं। तो ये है स्टेप जिसके तहत आप पौधे का प्लांटलेट को तैयार करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप एरो दिखाते हुए, लाइन डायग्राम बनाते हुए आप बना लीजिएगा, आपका यह आंसर कंप्लीट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चार को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार इस MODEL ACTIVITY TASK का लास्ट क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट और कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। अगर आप हेरिडिटी चैप्टर को सही से नहीं समझे हैं तो अनुवांशिकता वाला चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसमें चेकर बोर्ड की सहायता से आपको समझना पड़ता है और क्वेश्चंस को करना पड़ता है। किस तरह से मैं बताऊंगा आपको, देखिएगा ध्यान से, आपको समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन दिया गया है, एक शुद्ध पीले और गोलाकार बीज वाले मटर के पौधे capital Y Y capital R R के साथ एक शुद्ध हरे झुर्रीदार रिंकल्ड बोलते हैं बीज वाले मटर small Y Y small R R के संकरण के एफ टू मतलब द्वितीय पीढ़ी के परिमाण तक चेकर बोर्ड की मदद से दिखाएं और इसमें अनुवांशिकता के उस नियम की व्याख्या करें जो इस संकरण से प्राप्त होता है। तो आप जानते हैं मेंडल ने अनुवांशिकता का नियम को दिया है। तो जब डायहाइब्रिड क्रॉस किया मतलब एफ टू जनरेशन तक पहुंचा गया तो जो परिमाण निकला है, रिजल्ट्स निकल रहे हैं, उसको चेकर बोर्ड की सहायता से आपको दिखाना है और बताना है। ठीक है, इसमें तीन मार्क्स और दो मार्क्स दिया गया है, कुल मिला के फाइव मार्क्स दिया गया है। आप सही से कीजिएगा तो आपको फुल मार्क्स जरूर मिलेगा। देखिए सबसे पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, एक शुद्ध पीले और गोलाकार बीज वाले मटर के पौधे के साथ एक शुद्ध हरे झुर्रीदार बीज वाले मटर के संक, के संकरण कराया जाता है। तो प्रथम पीढ़ी में केवल पीले और गोल बीज वाले मटर के पौधे प्राप्त होते हैं। यहाँ पर देखिए आप, जो यहाँ पर यहाँ पर देखिए आप कैपिटल वाई वाई इस तरह से इनके क्रोमोसोम्स को दिखाया गया है, यहाँ भी दिखाया गया है। और लास्ट में जो बना वह क्या हुआ, अशुद्ध मिला। ठीक है, जो मिला पौधे, जो बीज तैयार होता है, पौधे तैयार होते हैं और पौधों से तैयार होने के बाद जो बीज तैयार हुआ, यह इसमें आप कंफ्यूजन मत होइए या कंफ्यूज्ड नहीं होइए। यह पौधा और इनके बीजों के बीच रोप दिया गया और इनके बाद रोपने के बाद जो पौधा तैयार हुआ, संकरण संकरण कराया गया। यहाँ पर ध्यान से देखिए, उसके बाद में जो पौधा तैयार हुआ, बीज तैयार होने के बाद रोप दिए तो उसके बाद में पौधा तैयार हो गया, तो उसी का जो बीज हुआ वो पीले और गोल बीज वाले उसके बीज तैयार होंगे। ठीक है, और इसको फिर आप रोप दीजिए, उसके बाद जो पौधा तैयार होगा उसमें मटर का बीज पोड तैयार होगा, है ना, पोड तैयार होगा तो पीले और गोल बीज वाला होगा। अब उनके बीज को लेकर हम लोग सेल्फ पोलिनेशन करेंगे तो एफ टू जनरेशन वाले पौधे के लिए हम लोग प्राप्त करेंगे बीजों को। ठीक है, देखिए आगे बढ़ते हैं और यहीं पे आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि किस तरह से यहाँ पर ये सारे चीज़ होने जा रहे हैं। इसके बाद प्रथम पीढ़ी में प्राप्त पौधों में, मतलब जो पौधे मिले थे उनको अगर आप रोपते हैं, रोपने के बाद में जो बीज तैयार होता है, पोट्स तैयार होते हैं, अब होने के बाद में जो बीज तैयार हो गए उनके बीच में सेल्फ पोलिनेशन कराया गया, तो एफ टू जनरेशन में चार प्रकार के पौधे प्राप्त होते हैं। तो जो पौधे तैयार हो गए उनमें का जो बीज होगा एक तरह का, उसमें एक बीज तैयार होगा पीला और गोलाकार बीज होगा, दूसरा वाला होगा पीला और झुर्रीदार बीज होगा, तीसरा वाला जो होगा हल हरा और गोलाकार बीज वाले पौधे होंगे। मतलब पहले बीज मिल रहा है, है ना, अब उस, उसको अगर आप रोपेंगे तो इस तरह का ही होगा, फिर हरा झुर्रीदार बीज प्राप्त होता है। तो इस तरह से जो मटर तैयार हुआ सेल्फ पोलिनेशन के बाद में उनके उनके बीच में जब सेल्फ पोलिनेशन कराया गया फर्स्ट जनरेशन से प्राप्त पौधों को, तो आपको इस तरह के चार प्रकार के बीज वाले मटर के पौधे प्राप्त होते हैं। ठीक है, अब इसी चीज़ को हम लोग चेकर बोर्ड के द्वारा समझेंगे कि क्या चीज़ यहाँ पे लिखा गया है। ठीक है, आप ध्यान से देखिए, आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे चेकर बोर्ड और किस तरह से ये सारा प्रोसेस हो रहा है, देखकर समझिए आप। सबसे पहले यह जनक पीढ़ी है, ठीक है, पेरेंट जनरेशन वाला पीढ़ी है, तो उसके देखिए यहाँ पे, ठीक है, ये अलग हो गया। क्योंकि हम लोग डायहाइब्रिड क्रॉस कर रहे हैं इसीलिए इन दोनों का, इसका एक वाई और एक आर, फिर एक वाई एक आर, इस तरह से स्प्लिट हो रहा है। ठीक है, इसमें देखिए वाई दो कैरेक्टर को लेना है इसलिए डाई हाइब्रिड है, तो यहाँ पे हरा झुरीदार, हरा हरा झुरीदार, इस तरह से अलग अलग करके, तो जब ये अलग हुआ गैमेट्स, तो देखिए गैमेट्स इस तरह से अलग हो गया, तो पीला गोलाकार बीज प्राप्त हुआ। क्यों पीला गोलाकार बोला जा रहा है? क्योंकि यहाँ पर देखिए कैपिटल वाई जो है वह प्रभावी लक्षण है और यहाँ पे राउंड का आर जो है वह प्रभावी लक्षण है। तो यहाँ पर आपको यह कंफ्यूजन बना रहेगा कि क्यों मैं पीला लिख रहा हूँ, गोलाकार क्यों लिख रहा हूँ। इस चीज़ को अगर आपको डाउट है तो यहाँ पे मैं जो बताने जा रहा हूँ इसको ध्यान से देखिएगा। वाई का मतलब होता है पीला, येलो, कैपिटल आर का मतलब होता है गोलाकार, वाई लिए हैं हरा का, स्मॉल आर लिए हैं झुरीदार का। ठीक है, इस चीज़ को आप समझिए। यहाँ पर यह गुण जो है, यह दोनों गुण, यह गुण अप्रभावी गुण होता है और यह पीला और गोलाकार जो होता है वो प्रभावी गुण होता है। इसीलिए अगर यहाँ का इसका या इसका कॉम्बिनेशन वाला कोई एक साथ में मिल रहा है तो यह वाला नहीं दिखेगा, यह वाला नहीं दिखेगा, यही मेन रहेगा। ठीक है, फर्स्ट जनरेशन में। इसीलिए यहाँ पे हम लोग क्या लिखे हैं, पीला गोलाकार, और प्रभावी लक्षण हावी हो जाता है फर्स्ट जनरेशन में और जो अप्रभावी लक्षण है वो ढक जाता है। तो यहीं पे हम लोग रिसेसिव और डोमिनेंट कैरेक्टर्स के बारे में समझते हैं। ठीक है, तो आप केवल समझ लीजिए इतनी सारी चीज़। आप अगर नहीं समझना चाहते हैं कोई बात नहीं है, आप केवल नोट डाउन कर लीजिए और इसको लिख लीजिएगा। ठीक है, उसके बाद में जब ये बीज प्राप्त हो गए, यहाँ पर ये बीज प्राप्त हो गए हैं, तब इसको लेके हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इसको फिर हम लोग लेकर सेल्फ पॉलिनेशन कराएंगे। देखिए क्या हो रहा है सेल्फ पॉलिनेशन, अब यह अलग हो रहा है। देखिए यहाँ पे इनके गैमेट्स, जैसे यहाँ पे गैमेट्स अलग हो गए थे उसी तरह से यहाँ भी गैमेट्स अलग हो गए। देखिए वाई आर वाई आर किस तरह के कॉम्बिनेशन हो रहे हैं, या वाई आर वाई आर या वाई आर वाई आर, फिर स्मॉल वाला कैपिटल वाला कैपिटल स्मॉल स्मॉल, इस तरह से चार आप देख रहे हैं गैमेट्स तैयार हो गए। उसी तरह से यहाँ भी चार, यहाँ पे देखिए कैपिटल वाई, दो कैरेक्टर लेना है इसलिए आपको दो कैरेक्टर्स आपको याद रखना है, ठीक है। तो इसी तरह से स्मॉल, फिर ये वाला स्मॉल, इस तरह से कॉम्बिनेशन में आपके पास में गैमेट्स तैयार हो गए। दो क्यों दिखाया गया है, क्योंकि एक स्त्री वाला गैमेट होगा और एक पुरुष वाला गैमेट होगा, मेल और फीमेल दो तरह का होगा और उन्हीं के बीच में क्या होगा, सेल्फ पॉलिनेशन होने जा रहा है। तो आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पर चेकर बोर्ड किस तरह से सारा मल्टीप्लिकेशन करके यह तैयार किया जाता है। आप अगर नहीं जानते हैं तो आप कंफ्यूज्ड होंगे, आप इस चेकर बोर्ड को नहीं लिख पाएंगे। बहुत ही इजी है, इसलिए डरने की कोई बात नहीं है। आप ध्यान से देखिएगा, ऊपर वाला जो गैमेट्स अलग हो गया था चारों, उसी को कॉम्बिनेशन के द्वारा हम लोगों को यहाँ पर लिखना है। सबसे पहले इस इलाके में यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर हम लोग पुरुष गैमेट को लिख लिए। देखिए चारों को यहाँ का जो है, इन चारों को यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे लिख लिए। उसी तरह से इसको अगर फीमेल हम लोग मानते हैं तो इसको लेकर देखिए चारों को इस तरह से यहाँ पर लिख लिए, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब आप देखिए क्या होने जा रहा है। देखिए अब आप इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कीजिए, यहाँ पर उतार दीजिए, देख रहे हैं। फिर इसको मल्टीप्लाई कीजिए, यहाँ पे उतार दीजिए, फिर इसके साथ इसको मल्टीप्लाई कीजिए, यहाँ पे उतार दीजिए, फिर इसके साथ इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पे उतार दीजिए। देखिए कितना इजी है। उसी तरह से आपको करना क्या है, इसके साथ इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पे, इसके साथ इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पे, इसके साथ इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पे, फिर इसके साथ इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पे उतार देना है। सेम यही चीज़ आपको यूज़ करना है दूसरे के लिए, यहाँ के लिए। यहाँ पे मल्टीप्लाई कीजिए, यहाँ पे उतारिए, यहाँ पे इसके साथ में वाई आर के साथ मल्टीप्लाई कीजिए, यहाँ पे उतारिए, इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पे उतारिए, इसको मल्टीप्लाई कीजिए, फिर यहाँ पे उतारिए। चूँकि समय ज़्यादा नहीं लगे, बोलकर मैं इस तरह से बोलते हुए आपको बता रहा हूँ, आप आपको आसानी होगा समझना, उतारने में भी दिक्कत नहीं होगी। आप तो पहले ही सारे गेमेट्स को लिख ही चुके हैं, पुरुष और मेल गेम फीमेल गेमेट्स को। तो देखिए इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पर, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करके, जैसे अलजेब्रा में आप लिखते हैं ना एक्स इंटू वाई कितना होता है, एक्स वाई होता है, उसी तरह से आपको मल्टीप्लाई करना है यहाँ पे। फिर ये वाला मल्टीप्लाई किए, यहाँ पे लिखे, फिर इसके साथ में इसको मल्टीप्लाई किए, यहाँ पे लिखे। इस तरह से आपको करना है। और चूंकि मैं पहले ही बता चुका हूँ, कैपिटल वाई मतलब पीला, स्मॉल वाई मतलब हरा, कैपिटल आर मतलब गोलाकार, स्मॉल आर मतलब झुरीदार। तो उसी कॉम्बिनेशन को लेकर आपको इन ब्रैकेट्स में सारे चीज़ों को लिख लेना है, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे कैपिटल वाई, इस जगह पे कैपिटल वाई है और कैपिटल आर है। तो देखिए कैपिटल वाई मैंने बोला था पीला है और कैपिटल आर क्या है, गोलाकार है, तो पीला गोलाकार बीज हो गया। यहाँ पे देखिए कैपी, कैपिटल वाई वाई और कैपिटल आर स्मॉल आर, तो छोटा आर जो होता है अप्रभावी होगा, आप जानते हैं, इसीलिए पीला गोलाकार ही होगा। उसी तरह से यहाँ पे देखिए कैपिटल वाई स्मॉल वाई है, तो पीला और हरा में प्रभावी कौन होगा, पीला होगा, इसलिए हरा ढक जाएगा और पीला दिखेगा। इस तरह से आपको पीला गोलाकार होगा, बनाते जाइएगा, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको समझ में आ रहा होगा, कंफ्यूजन तो नहीं होना चाहिए। फिर यहाँ पे एक एग्जांपल के तौर पे मैं बता रहा हूँ, देखिए यहाँ पे सब वाई वाई छोटा वाला है, तो छोटा वाला रहने से क्या होता है, हरा होगा, तो देखिए हरा है। कैपिटल आर और स्मॉल आर दिया हुआ है, तो कैपिटल आर मतलब पीला गोलाकार हुआ और छोटा आर मतलब झुरीदार हो गया। तो झुरीदार और गोलाकार में कौन प्रभावी है, गोलाकार प्रभावी है, इसलिए गोलाकार प्रभावी यहाँ पर आया। यहाँ पर इस जगह पर ले लीजिए, यहाँ पर देखिए कैपिटल वाई स्मॉल वाई, तो कैपिटल वाई प्रभावी है इसलिए पीला आएगा, और कैपिटल आर स्मॉल आर में प्रभावी कौन है, गोलाकार है, इसलिए गोलाकार आएगा। इस तरह से पीला और हरा, गोलाकार और झुरीदार आपको समझ लेना है। कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट सेक्शन में जाकर आप कमेंट कीजिएगा, मैं कमेंट सेक्शन में आपको और ज़्यादा हेल्प करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और इसी को लेते हुए ये जो सारे कंसेप्ट आपने समझा है एफ टू पीढ़ी के चेकर बोर्ड में, इसी को देखते हुए हम लोगों को यहाँ पे उतारते जाना है कि फेनोटाइपिक रेशियो में कितने हो गए, फेनोटाइपिक रेशियो में कितने हो गए, पीला और गोलाकार तो 9 हो गया, पीला और झुर्रीदार कितने हो गए 3, फिर गो-, हरा गोलाकार बीज कितने हो गए 3, हरा और झुर्रीदार बीज कितने हो गए 1। तो ये यह आप जो पौधा तैयार हुआ, जो मटर तैयार हुआ, उस मटर को फिर हम लोग रोप के तैयार किए हैं, पौधा तैयार हुआ है और उससे जो बीज तैयार हो रहा है उन्हीं बीज को देखकर हम लोग इसको फाइंड आउट कर रहे हैं कि पीला और गोलाकार बीज वाला पौधा जो बीज तैयार हुआ, पौधा तैयार हुआ, उसमें से किस किन पौधों में इस तरह का तैयार हो रहा है। तो इस तरह से गिनकर तैयार किया जाता है, ठीक है। तो आप कंफ्यूज उतना मत होइए, उतना डरने की कोई बात नहीं है। उसके बाद में इस तरह से जेनोटाइपिक में जीन को दिखाएगा तो उस हिसाब से, और इस फेनोटाइपिक में जो बाहर से जो दिखता है वो सारा चीज़ आता है। तो फेनोटाइपिक लिख लिए, फेनोटाइपिक रेशियो तब कितना हो जाएगा, nine is to three is to three is to one हो जाएगा। या अगर रेशियो बोला जाएगा तो आप यहाँ पे लिखिएगा, यहाँ पे, यहाँ पे therefore P dot R equal to nine is to three is to three is to one, और यहाँ पे जेनोटाइपिक रेशियो इतना लिख देना है, लिख लीजिएगा जरूरी इसमें। उसके बाद में सेकेंड पार्ट इस क्वेश्चन का जो दिया गया उसमें बोला गया था कि सं-, संकरण में, हाइब्रिडाइजेशन में अनुवांशिकता का कौन सा नियम दिखता है या फिर है। तो इस नियम से द्वितीय नियम अनुवांशिकता को दिखेगा, जिसको अपव्यूहन का नियम, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट कहते हैं, प्राप्त होता है। यह नियम क्या होता है उसको देख के समझिए। मेंडल का अनुवांशिकता के द्वितीय नियम को स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट कहा जाता है। इस नियम के अनुसार जब किसी संकरण में, किसी हाइब्रिडाइजेशन में दो लक्षण, दो लक्षण के विपरीत कारक भाग लेते हैं, जैसे यहाँ पर हम लोग क्या लिए, पीला हरा, केवल एक एक लक्षण नहीं ले रहे हैं, पीला और हरा, यहाँ पे और एक लक्षण क्या ले रहे हैं, गोलाकार और झुर्रीदार। तो दो विपरीत कारक ले रहे हैं, दो, दो लक्षण ले रहे हैं विपरीत वाला। तो एक लक्षण का पृथक्करण दूसरे लक्षण के पृथक्करण से स्वतंत्र होता है, तब इस तरह से पृथक्करण होने लगता है, सेपरेशन होने लगता है, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। तो इससे हम लोग अनुवांशिकता के द्वितीय नियम में दिखते हैं, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको MODEL ACTIVITY TASK LIFE SCIENCE PART 6 CLASS 10 समझ में आ गया होगा।